आप सभी के लिए एक बहतरी सेशन की शुरुआत कर रहा हूं यह जो सेशन है यह बिसिकली उनके लिए है जो सभी कॉंप्रिटिव इग्जामिशनों की तयारी करते हैं क्योंकि उनकी जो कॉंप्रिकेशन होती हैं यह समन्द्र में से कुष मोती को चून के लाया हूं तो यह हमारी जो श्री जब ही चलेगी टॉप 10, फिर हमारे स्रीज चलेगी टॉप 20, फिर हमारे स्रीज चलेगी टॉप 30, फिर चलेगी टॉप 40 और फिर टॉप 50 की स्रीज चलेगी दियर, यह जो स्रीज है यह आपको weekly स्रीज मिलेगी, यह आपको always weekly स्रीज मिलेगी, तो वो Sunday आपको यह सिरीज मिल जाये करेगी, ओके तो Sunday special आपको GSMC экus की सिरीज आपको मिल जाये करेगी, खरेक्ट, आएके इस session की खासियत क्या है, कि यह session में आपको Apology के भी questions मिलेंगे, geography के भी questions मिलेंगे, इनमें economists के भी questions मिलेंगे और हमारी जो current phase की weekly चलती है वो तो आपकी चलती रहेगी correct इसके अलावा मैं economics की classes को चालू कर रहा हूं जैसे economics की classes किस पर based होगी वो आपकी पूरी JPC, BPC पर best होगी ओके और साथ ही साथ academic classes को भी मैं बहुत जल सुरू करने वाला हूं तो इन तमाम चीजों को लेकर आपके साथ आगया हूं तो आएए आपका हमारा साथ अच्छा रहे और आपके लिए मैं फाइदे मन्द हूं इसके लिए इसकी शुरुआत की गई है तो चलिए session के शुरुआत कर लेते हैं आप मुझे follow कर सकते हो YouTube पे आप मुझे follow कर सकते हो आप चाहो तो Facebook पे कर सकते हो तो आप मुझे Facebook पे follow कर सकते हो ओके you can follow me over Facebook यह हमारा क्या है eminent tutorials है okay at the rate of eminent education पे आप मुझे follow कर सकते हो आईए आप Instagram पे मुझे follow कर सकते हो safe process है eminent यह Instagram की हमारी साइट से आप मुझे follow कर सकते हो you can follow me over eminent tutorials यह telegram पे आप मुझे follow कर सकते हो okay you can follow everywhere आप मुझे हर जगा follow कर सकते हो okay आई तो नए विचार के साथ और अच्छे विचार के साथ इस session की शुरुआत करते हैं one small positive thoughts okay in the mornings can change can change the your whole days एक जो शक्रात्मक विचार है पूरे दिन को आप में परिवर्तन ला सकता है पूरे दिन को obligatory for the president to give his assistant to यह questions है कि 1974 के 24 समिदान संसोधन अधिनियम ने राष्टपती को अपनी समती देने के लिए अनिवायर पना दिया गया है या उसे वाद्द कर दिया गया है कि राष्टपती उस पर अपनी अनुमती देगा ही देगा अगर वहां बिल है constitutional amendment bill, general amendment bill, state legislation bill या money bill अगर आपको पता होगा कि 1940 ओके आपको इसको answer करने डिया फिर मैं आपके descriptions को आपके बारे हैं जालता है देने वाला हुआ है आईए समय आपका समाप्त हुआ अब हम आगे शलते हैं तो constitutional amendment bill यह जो constitutional amendment bill है it means यह जो बिल है यह तो both the houses both the houses both the houses में इस बिल को अगर पास कर दिया गया है तो 1971 में आपकी सम्मिदान संसोदन हुई थी जिसे 24th constitutional amendment कहा जाता है इसके अधार पर प्रेशिजेंट्स को अपनी सहमती देना compulsory कर दिया गया है साथ ही साथ power दे देंगया है पार्लेमेंटको इसमें power दे दिया गया है किसको पार्लेमेंट को और पास होने के बाद अगर यह रास्टपती के पास जाता है तो सभी पर आपको अपनी सम्हीं सकता है और नहीं परहएगा और फिर या इसे state legislation bill जो है वो direct governor के पास जाता है ना कि राजश्पति के पास जाता है अब सवाल उटता है money bill यह just money bill है यह special provision है यह ऐसा bill है जिसमें राज सभा को को राज सभा की अनुमती नहीं लिनी पड़ती है मतलब इस cannot be mandate to be put in the राजसभा यह डाइरेक्ट लोग सभा या इस राजसभा को इस बिल को रोकने की पावर नहीं है ऐसी कोई emergency financial budget बनानी होती है तो government money bill के रूप में उसे पास करा लेता है और यह आठकिल 110 के तहट money bill को लाया जाता है मनी बिल को लाने से पहले प्रेसिडेंट की अनुमती लेनी पड़ती है और प्रेसिडेंट की अनुमती के बार इस money बनी बिल के अंदर तो आप देखने हों कि ट्वेंटी फॉर्थ कंसेशनल एमेंडमेंट एक्ट की बात करोगे तुनीस सेखतर में देखने को मिला था इसमें दो बाते आई थी फर्स्ट यह बात कि पार्लियमेंट को यह पावर देते गई है कि वह आपने जरूरी कंसेशनल कर सकता है दूसरी बात राश्पति को थोड़ी से लगाम लगा दी जाती है राश्पति को यह कह दिया जाता है कि भाई आपके पास अगर कोई बिल लाता है और वह कंसेशनल एमेंडमेंट है मिन्स पार्लियमेंट के बोथ हाउस के दोरा उनमेंडमेंड करके आपके पास लिया है तो आप बिलको ब्रेक नहीं कर सकते हो आपको अपनी अनुमती देनी होगी इसकी अनिवारत्या कर दी गई थी चौविसमे समिदान सलसोटन ने चले नेक्स कोशन में आते हैं तो एस्टेट लेचिसलेसे दो टेक पार्ट इन अलेक्शन ऑफ राज बिधानमंडल के चुनाओं में भाग नहीं लेते हैं ओके राज के जो बिधानमंडल हैं मतलब आपकी जो राज है उस राज के अंदर जो एसेम्बली है उसेम्बली के जो सदस हैं वो किनके अलेक्शन में भाग नहीं लेते हैं पैसेडेंट्स ओफ इंडिया वाइस प्रसिदेंट्स ओफ इंडिया शेप मिनस्ट्र आप स्टेट्स या राज सर्वा मिंबर तो आपको बताने हैं कि इसके अंसर्स क्या होगे एंसर होंगे दियर, वाइस प्रसिडेंट्स ओप इंडिया, आपको बटा है कि वाइस प्रसिडेंट्स ओप इंडिया की जो एलेक्शन्स होती है, उस एलेक्शन्स में, तो आप देख रहे हो कि इसकी जो एलेक्शन्स होती है, आर्टिल 66 के तहट होता है, और भारत के पास ए असर राधा कृष्टन असर राधा कृष्टन जो है वो सबसे पहले वाइस प्रेसिडेंट थे उपराष्टपती थे भारत की ओके अब इन में जो हैं इनका जो इलेक्शन होता है वो प्राष्टपती का 66 के तहट होता है इस उपराश्क्रती के election में कौन भाग लेते हैं तो elected member of the both houses तो ये राज सवा और लोग सवा दोनों के member इसमें participate करते हैं साथ चाथ elected member of legislative assembly ओके elected member of legislative assembly correct ना तो क्या ये भाग लेते हैं ये भाग नहीं लेते हैं upper house ये lower house के लोग ही इनका selection कर देते हैं बट अगर आप राश्क्रती की बात दिखोगे तो आपके लोग सवा आपके बात करोगे elected member of both house राज सवा और लोग सवा के दोनों सदस साथिसाथ assembly बिधान राज बिधान सवा के सदस और साथिसाथ डेली डेली और पूरी चेरी दो यूनियन territories है इनके सदस भी presidents के election में participate करते हैं ओके election of presidents आपका कितना है 60 election of presidents अगर आप बात करोगे तो 54 के तहरा देखने को मलता है तो यहां से election 54 के तहरा देखने को मिलेगा इसका election 66 के तहरा देखने को मिलेगा और राज सवा और यह चीफ minister तो चीफ मिनिस्टर में तो only assembly चीफ मिनिस्टर का तो election होता ही नहीं है इनका क्या होता है selections होता है ओके चली तो राज विधान बंडल के सदस्किन में participates नहीं करते हैं next who launched the newspaper Bombay Chronicle during Indian struggle for independence श्वतंत्रकेश के लिए भारत के संगर्ज के दोरान आखवार Bombay Chronicle का सुभारम किन के दोरा किया गया था महात्मा गांदी पंडे जवाला नहरू फिरोसा मेता और लाला लास पत्रा है तो आप answer की दिश्टी से देखोगे तो फिरोसा मेता फिरोसा मेता की अगर आप बात करोगे इनके बारे में जानने का प्रयाश करोगे फिरोसा मेता का स्पेशलड में क्या हास्ती रखते तो थो बेसिकली बात करोगे तो यह एक पर्शियर नागरिक थेर और से और यह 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 एकंडूयर की यह Bombay High Court के अंदर एक Lawyer के रूप में काम कर रहे थे साथ मिनिसिपल मिनिसिपल साथ जो मिनिसिपल मिनिसिपल चार्टर मिनिसिपल चार्टर प्लान जो होता है इन्हें के दौरा बना गया था 1872 के अंदर और साथ यह सिक्स्थ सेशन जो की खेक सेशन जो की कैलकाटा में होए थी ऑठारह सोनब्य में में जो की खेकाटा में होए था कैलकाटा के अंदर हुआ था सिक्स्थ सेशन उप इंडियन ऑनिन और age औधी उसकी अद मेया था किन अे कि बाल है न thri ese Bombay Chronicle, Answer is Your Firoz Sa Mehta ओके, करेक्ट चलिए The Government of India Act 1935 was based on the recommendation of भारत सरकार अधिनियम 1935 इसकी सिफारिस पर अधारित थी आपको पता होगा कि 1919 में भारत के लिए एक कानून बना था सासन परनाली बनी थी उसकी समिच्छा के लिए आपके धर 10 सालों पर पर्शन को भीजा जाता था, ओके जो आप देखा था कि साइमन कमिशन आये थे और साइमन कमिशन के recommendation के अधार पर 1935 में 1935 Act का formation किया गया था, भारत सरकार अधिनियम 1923 किसकी सिफारिस पर अधारित थी तो साइमन कमिशन, आप देखते हैं कि ये साइमन कमिशन क्या था बेसिकली ये 7th मेंबर कमिटी थी साइमन कमिशन इदर 7th मेंबर ऑफ पार्लियमेंट ये पार्लियमेंट के 7 मेंबर की कमिटी थी और किसके मार दर्शन में ये भारत आई थी तो Simon जी के मार दर्शन में यह कमिटी भारत आई थी किसके लिए? Two Studies Two Studies, The Constitutional Two Studies, The Constitutional Reform किस तरह के Constitutional Reform देखने को मलते है इनकी Studies के लिए यह यहां आये थे कौन? तो Simon Commission आये था और यह Simon Commission कब आये था? तो 1928 में आया था, आपको पता होग इसे आना चाहिए था 1929 में, बड़ साइमन कमीशन जो है, 1928 में ही चलाया, ओके, तो आप एंसर करोगे, और इसमें लाला लाजपत लाए never ने कहा था साइमेन कमिशन गो बैक जिससे लाला लाजपत्राई को एक चोट लगी थी और लाला लाजपत्राई की मिर्ट्व भी हो गई थी तो गवर्मेंट ऑप इंडिया एक्ट जो 2019 थी उसकी समिच्छा के लिए इनकी अब्जरवेशन के लिए इनकी रिफॉर्मेशन साइमन कमीशन भारत आया था और इसी के रिपोट के बेस पर 1935 एक्ट को तयार किया गया । ने मचलं की अभारत का दो ही तो साइमन कमिच्छीन और्नामेंट नो था इनन में जए जो है जो निस्क था कोगो रोटन में में नेक्स बार्ट में हैंड में में एंड में ये बैसे क्ली था निठ इसी Southern है कशया जिसके पाटा प्लक निस्का इसका नाम है निश्गा इंडिया की जो है इनिय्ड होत ने अग्स को इंडिया increase के ल्यांटी 1 ओर्द के जिल्फेरए ग्लोबन हादन इंडेक्स में अगर पूरे वर्ड में देखोगे तो एक सो साथ कंट्रियों के बीज में इंडिया की पहले रैंक थी वह एक सो साथ थी इस रैंक की शुरुआ तो 2006 में होई थी इस तरह का एक जेंडर जो है ग्लोबल हंगर इंडेक्स को तयार किया जाए ओके और इसमें जो है ग्लोबल हाँ है और इस ग्लोबल हंगर इंडेक्स में आपको 14 पर्षेंट का ग्रोथ देखने को मिल रहा है इंडिया के अंदर स्क इंटेर्फराइब कौर पॉलेसी पे इन्टर्ट्टूटस स्वारत होडिया में जाता है जिसमें भारत का रही है अभी तो 94 रेंख भारत के पास है और लास्ट येर अगा देखोगे तो भारत के रेंख कितनी थी तो लास्ट येर रेंख कितनी थी 102 और आप बात करोगे टोटल 107 कंट्रीओं के बीच का ये इंडेक्स है तो इंडिया की पोजिशन बहुत खराब एडियर और इंडिया के अदर मा पॉरीप नियोसरे थे कि व्यर्य इनुद करने यहां पे-माल लिउट्विचेम। इसको दूर वारत सरकार के तरफ से कई प्रोगाम चले गए जैसे पोष्यन अभ्यान जैसे कौन सा अभ्यान है तो पोश्यन-भ्यान हैं इस पोईशन आभ्यान के शुरव醉त की गयी दू इंपोर्टेंट है नेशनल फुड़ फुड़ सीक्यूरिटी एक्ट नाइक्ट जो है 2013 में चालू की गई थी और सबसे इंपोर्टेंट है जो मान लिट्रेशन के समस्या होती है वो चाइल्ड में होती है तो उनके लिए है ऐसीिसिसटी बार एक्ट साम्सरेश दोप्यप्यों में कि अप्यों बार इंप्यृटी यडिगेट bisa सक्षंप्यूं कि इंप्यूं कि रिद्र नेशना में कि यक्यूं में कुंडेट आंड एक्ट 730 इंप्यूं बार ने जाstorm है एक्ट इंप्टी इस है सारे प्रोगाम चलाए जाते हैं भारा सरकार की दोरा ताकि आपका जो ग्लोबर हंगर इंडेक्स में हैं उनमें शुदहार देखने को मिले हैं अब प्रोसेस ऑफ बजेट मेकिंग आप्टरी इविल्वेटिंग से अबरी आइटम्स और एक्सपेडिचर इन एबरी फैनेंश इन लोनार लेक एग्जामब्ल उप क्रेटर लेक फुल लेक आट वाटर लेक एंड़ स्वीट वाटर लेक एंसर वगडियर लेक्स को कहते हैं आपको पता होगा कि यह जो ज्यौला मुख अप्लेस है यहां से निन गफिक फ्रहार होगी और इस ज्यौला मुखिकी उदिता बार की वजय से आपका क्या बनेगा यह आपका बाहर में आता है लावा यह क्या आता है लावा तो लावा जब बाहर बार बार निकल रहा है इसके क्या होते हैं चिद्र काफी बड़े होते हैं और यह जब बड़े होते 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 इनकी रेडियस 100 मीटर तक चली जा वो ठंडा हो जाते हैं और इस ठंडा होने के कारण से जील का निर्मान होता है और इसे आप Crater Lake कहते हैं क्योंकि जब इनकी शित्र बड़ी हो जाती है इनका radius बढ़ जाता है तो उसे हमनों Craters कहते हैं और इनके participation के वज़े से जो पानी ठंडा हो जाती है उसको हमनों क्या करते हैं Crater Lakes कहते हैं तो भारत में एक जील है जिसका नाम है लोनार जिल जो महारास्टा के अंदर है वह एक क्या है तो Crater Lake आप बात करोगे लोनार जिल को यह क्या है एक तरह का महारास्टा के अंदर है महारास्टा के अंदर है और यह क्या है एक तरह का लोनार जिल ओके गंगाबाल लेक इस लोकेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटेटे तो रसकीं बाप्ण लेखो कोने तो रसकीं बाउन है या इनियान ओफर से उप्रिटिस पे इंद नहीं के अंदर इंडिक्र इंदिया के ओफर वहां पर इनका निवास होता है basically इनका जो mood है इनकी habit है वो बिलकुल child के जैसी है तो child पर जतने books लिखी जाती है वो उनमें इनका काफी योगदान है इसलिए रख स्किन बॉन्ड को a song of India कहा के book के writer माना जाता है ओके तुझी है आपका top 10 questions हुआ जो कि साइध आपके examination में काफी मदद करें इस तरह के series आपको week में only one times मिला करें ओके बाकी हमारी economics की रेगनर शुवात हो रही है गुद्धवार से ओके मैंने कहा थ्रस्टे से बिरस्पत वार से आपको economics के sessions मिल जाएंगे और आप देखना चाहते हैं आगे के वीडियो को economics के classes को देखना चाहते हैं तो eminent tutorials पे आप जरुर से जरुर सब्सक्राइब करें आप अगर इस वीडियो का PDF चाहिए तो आप telegram पे जाके संभर कर सकते हैं telegram में मैंस्टर का वीडियो का PDF भीज़ दोना thank you thank you thank you you have to follow me over the telegrams